नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की ट्रेड बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड 18,628 पे और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड 43,700 पे। अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें मार्केट किस साइड मूवमेंट कर सकता है, तो उसके लिए सिंपल सा इंपॉर्टेंट लॉजिक है कि ऑप्शन चेन डाटा को अगर हम यहाँ पे देखोगे तो करंटली आपको ऑप्शन चेन डाटा में दिख रहा है कि 18,700 की जो कॉल है वहाँ पे 71 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और पुट पे करीब ओपन इंटरेस्ट बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, 31 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हो गया है। 18,600 की कॉल पे 73 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट पे 82 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। यानी आज के लिए जो मार्केट का जो मेक और ब्रेक लेवल है वो अठारह छः सौ है। अठारह छः सौ के नीचे जब तक निफ्टी नहीं जाता तब तक कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आप यहाँ पे बाय करके काम कर सकते हो। इवन 18,700 पे जिस तरीके से ओपन इंटरेस्ट बढ़ रहा है तो मार्केट कहीं ना कहीं 18,700 की तरफ बढ़ने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि नीचे इसके पास सपोर्ट है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं, चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। तो देखो यहाँ पे सिंपल सी चीज़ ये है कि अब आपको जो फोकस करना है वो ये है कि कल की क्लोजिंग के आसपास से इसने ये बाउंस किया है। अगर ये इसके ऊपर निकल जाता है यानी 18,635 के ऊपर निकल जाता है तो हम यहाँ पे बाय करके काम करेंगे। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए ऊपर। और टारगेट होगा हमारा जो होगा वो टारगेट आपका ऊपर टारगेट है हमारा अराउंड आपका पहला जो टारगेट होगा वो अराउंड आपका होगा 18,670 का और दूसरा जो टारगेट होगा वो होगा 18,721 का, ठीक है। किसी भी रीज़न से अगर ये नीचे जाता है 18,600 के तो ही हम यहाँ पे सेल प्लान करेंगे, अदरवाइज़ ये एक लेवल इंपॉर्टेंट है हमारे लिए जो एक सपोर्ट का काम यहाँ पे कर सकता है आज के दिन में, तो इस पे हम ज़रूर फोकस रखेंगे, ठीक है। ये चीज़ आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी को भी देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी के लिए भी इंपॉर्टेंट लेवल यही होगा कि अगर आप देखोगे गैप अप ओपनिंग हुई है और गैप अप ओपनिंग के बाद अराउंड 43,630 इसके लिए क्या होगा, एक सपोर्ट का जोन होगा, क्योंकि यहाँ पे ये एक कल की क्लोजिंग है, कल की closing as a act as a support का तरह काम कर सकती है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। तो निफ्टी और बैंक निफ्टी में आपको क्या ध्यान रखना है, अगर निफ्टी ये जो पुल बैक आया था इसके ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करता है यानी 18,635 के ऊपर भी ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो हम एक बार बाय करके काम कर सकते हैं। और यहाँ पे जो स्टॉप लॉस होगा वो हमारा होगा अराउंड डे लो का। अगर 35 के ऊपर आप बाय करके काम कर रहे हो तो डे लो का आपका स्टॉप लॉस होगा। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। और अगर ये अभी नीचे जब तक इसके ऊपर नहीं निकल जाएगा तब तक हमें बाय नहीं करना है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। और नीचे हमारे पास 18,600 एक सपोर्ट है, अगर किसी भी डिप में ये 18,575 तक चला जाता है तो वहाँ पे एक अच्छा खासा बाइंग यहाँ पे आ सकती है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। ग्लोबल मार्केट के सिचुएशन देख लेते हैं। यहाँ पे करंटली डाउ फ्यूचर कैसा कामकाज कर रहा है। आ, डाउ फ्यूचर करीब 55 पॉइंट प्लस कामकाज कर रहा है यहाँ पे, तो ऐसी कोई बड़ी नेगेटिविटी नहीं है। और नैस्डैक फ्यूचर भी करीब 40 पॉइंट प्लस कामकाज कर रहा है, तो थोड़ा सा वेट करते हैं, लेट द मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा सेटल्ड हो जाता है तो फिर हमारे पास एक रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है। तो थोड़ा सा आप फोकस इस चीज़ पे कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।